नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर सबसे बड़ा महा एग्जिट पोल जारी हो गया है। पीएम मोदी के द्वारा कल की होने वाली रैली के रद्द होने के बाद पंजाब के चुनाव को लेकर सबसे बड़ा एग्जिट पोल सामने आया, जो अपने आप में पंजाब के अंदर congress की नींद उड़ाने वाला है। 117 सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर आज जी न्यूज, आज तक, ABP news, times now जैसी बड़ी न्यूज एजेंसियों ने अपना ओपिनियन पोल जारी किया है, क्योंकि पीएम मोदी की सुरक्षा के हुई सूख के बाद congress की लंका लग गई है पंजाब के अंदर और bjp और कैप्टन अमरिंदर सिंह की आंधी नजर आ रही है ओपिनियन पोल के अनुसार। एक एक सीट के बारे में आपको बताएंगे, वीडियो के आप एंड तक जरूर बने रहे। और अगर दोस्तों आप भी चाहते हैं भारत के अंदर पीएम मोदी को एक बार फिर से, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों पंजाब के अंदर अगर बात करें, होशियारपुर की 7 सीटें हैं, जिसमें 2 सीटों पर congress, 2 सीटों पर आम आदमी पार्टी, 1 अकाली दल, 1 bjp और 1 अमरिंदर के खाते में जारी है। पटियाला की कुल 8 सीटें, जिसमें 1 congress, 2 aap, 1 अकाली दल, 4 bjp और अमरिंदर गठबंधन के तौर पर है। वहीं दोस्तों अमृतसर की कुल 11 विधानसभा सीटों में 5 सीटें congress के खाते में, bjp को भी 5 और 1 सीट अमरिंदर के खाते में जारी है। पीएम मोदी की कल की रैली रद्द होने के बाद में सबसे बड़ा ओपिनियन पोल है। तरन तरनपुरन की 4 सीटें, जिसमें 1 congress, 1 आम आदमी, 2 bjp पार्टी। कपूरथला की 4 सीटों में bjp को 3 सीटें मिल रही है, 1 सीट पर congress सत्ता में लौट रही है। फिरोजपुर की अगर दोस्तों बात करें, जिसकी 4 सीटों में bjp को 2 सीटें हैं, 2 सीटों पर congress पार्टी को। मुक्तसर की बात करें, जिसकी 4 सीटों में bjp को 2 सीटें हैं और 2 सीटें ही congress के खाते में जारी है। लेकिन दोस्तों पूरी तरीके से congress पंजाब के अंदर अब बौखलाई हुई नजर आ रही है ओपिनियन पोल के मुताबिक। पठानकोट के अंदर 3 सीटें, जिसमें 1 bjp, 1 congress और 1 आम आदमी पार्टी के खाते में। लुधियाना की कुल 14 विधानसभा सीटें, जिसमें 4 सीटों पर congress है, 2 पर अकाली दल और 6 सीटों पर bjp अपना कब्जा जमा रही है। 2 सीटों पर अमरिंदर जीत रही है लुधियाना से। बरनाल की अगर दोस्तों बात करें, जिसकी 2 विधानसभा सीटें हैं, 2 की 2 bjp के खाते में जा रही है, क्योंकि पीएम मोदी का बड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है। फरीदकोट की अगर बात करें, जिसकी 3 सीटें हैं, जिसमें 1 congress, 1 bjp और 1 अकाली दल के खाते में जा रही है। बठिंडा की अगर दोस्तों बात करें, और कल बठिंडा पर पीएम मोदी के काफ़ी ज़्यादा सवाल भी उठाए जा रहे हैं, जिसकी 6 सीटों में bjp 2, आम आदमी भी 2 और 2 सीटों पर bjp है। मोगा के अंदर 4 सीटों में bjp 2 सीटें, 1 congress और 1 आम आदमी पार्टी के खाते में जा रही है। फतेहगढ़ साहिबा की अगर 3 सीटों की बात करें, जिसमें 1 congress और 2 सीटों पर bjp पार्टी अपना कब्जा जमा रही है। जालंधर की अगर दोस्तों बात करें, जिसकी 9 सीटें हैं, जिसमें 2 सीटों congress, 1 आम आदमी, 2 अकाली दल और 4 bjp के खाते में जा रही है।
रूपनगर की अगर दोस्तों बात करें जिसकी 3 सीटें हैं, जिसमें एक bjp, एक आम आदमी और एक सीट अमरिंदर सिंह के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। फजिल्का क्षेत्र की बात करें जिसकी 4 सीटें हैं, जिसमें 2 bjp और 2 सीटों पर congress जीत रही है। आगे दोस्तों बात करें मानसा के बारे में जिसकी 3 सीटों में bjp 2, 1 सीट पर अमरिंदर बड़ा उलटफेर मचा रहे है, congress को तगड़ा झटका है। नवाबगंज शहर की अगर बात करें दोस्तों 3 सीटें हैं, जिसमें bjp 2 सीटें हैं, 1 सीट पर congress पार्टी जीत रही है। आगे दोस्तों बात करें नवांशहर के बाद में एसएस नगरी की 3 सीटों में bjp 1, 1 congress के खाते में और 1 सीट आम आदमी पार्टी के खाते में जा रही है। गुरदासपुर की अगर बात दोस्तों बात करें जिसकी 7 सीटों में bjp को 4 सीटें, 1 अमरिंदर और congress को भी 2 सीटें, आम आदमी पार्टी को 0 सीटें मिल रही है। कुल मिलाकर दोस्तों 117 सीटों का चुनावी ओपिनियन पोल के मुताबिक bjp पार्टी को 60 से 65 सीटों का आकलन दिया गया है। पीएम मोदी के द्वारा कल की रैली रद्द होने और उनकी सुरक्षा को लेकर congress सरकार बड़े घेरे में आ चुकी है। एक तरफ से congress पार्टी सुरक्षा को लेकर कई बड़े सवाल उठाए जा रहे हैं उनके ऊपर, जहां पीएम मोदी की सुरक्षा सू के बाद में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भी पीएम मोदी के साथ मुलाकात की है और उसके बाद में अब congress पूरी तरीके से शक के घेरे में आती हुई नजर आ रही है, क्योंकि इस बार पंजाब विधानसभा चुनाव के अंदर bjp पार्टी और सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह बड़े तौर पर उलटफेर मचाने की तैयारी में है, क्योंकि एक तरफ नवजोत सिंह सिद्धू congress पार्टी के खिलाफ में अपने बयान तीखे तेवर दिखाई दे रहे हैं, दूसरी ओर congress पार्टी के कई बड़े वरिष्ठ नेता पार्टी को छोड़कर bjp की ओर बढ़ रहे हैं। पीएम मोदी के समर्थन में बयान दे चुके G23 के नेताओं की भी बगावत देखने को मिल चुकी है और अब पंजाब congress के अंदर हो रही इस भारी कलह के बीच कल की पीएम मोदी की रैली रद्द होने के बाद एक तरफ से एसएसपी को सस्पेंड भी कर दिया गया है पंजाब congress के सीएम चरणजीत सिंह सन्नी के द्वारा। हालांकि पीएम मोदी के द्वारा भी सन्नी को कड़ा जवाब दिया गया है और उनको लेकर पीएम मोदी ने ट्वीट करते हुए ही नहीं बल्कि बठिंडा के जो अधिकारी थे एयरपोर्ट पर उनसे भी कहा कि अपने सीएम से जाकर कह देना कि मैं जिंदा वापस लौट रहा हूं, क्योंकि पीएम मोदी की जो काफिला था उनके आगे प्रदर्शनकारी आ चुके थे। करीबन आधा घंटे तक सड़क के जाम पर फंसे रहे पीएम मोदी, जिसकी वजह से पंजाब congress की किरकिरी हो रही है और इसकी वजह से पंजाब सरकार की गृह मंत्रालय के ऊपर भी सवाल खड़े हो रहे। लेकिन दोस्तों पूरी तरीके से ओपिनियन पोल और जनता की राय बदल चुकी है कि देश के प्रधानमंत्री के साथ में अगर इतना बड़ा उलटफेर हो सकता है तो उनके साथ में क्यों नहीं।
क्योंकि इस बार पंजाब सरकार बड़े तौर पर उलटफेर कर चुकी है। जो 3 बार के सीएम रह चुके कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटाकर नए सीएम चरणजीत सिंह सन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू को बनाए जाने की तैयारी में जुटी congress के ऊपर भी सवाल उठाए जा रहे। सुनील जाखड़ ने पीएम मोदी की हुई सुरक्षा चूक को लेकर congress को जिम्मेदार ठहराया, जो congress के एक वरिष्ठ नेता और पिछली दफा नेता भी रह चुके हैं और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं पंजाब के अंदर। इस बार congress के अंदर बड़ा उलटफेर होना तय है 2022 के विधानसभा चुनाव के अंदर, जिसकी वजह से congress पूरी तरीके से दोस्तों टूटती हुई नजर आ रही है। और दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि भारत के अंदर congress पूरी तरीके से खत्म हो जाए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों, मित्रों, अपने परिवार के साथ में, क्योंकि आपका एक शेयर हमारे लिए बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपका एक शेयर ही हमारे वीडियो को आगे से आगे पहुंचा सकता है। जो ओपिनियन पोल हम आपके लिए लेकर आते हैं उसके अंदर हमारी टीम को सबसे ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ती है, क्योंकि पंजाब के अंदर जनता आधारित 117 सीटों पर हमारी टीम घूमकर जो सर्वे करती है, हर हफ्ते लेकर आते हैं हम इस वीडियो के अंदर, जो आपके लिए जानना बहुत ही बड़ा ज़रूरी है पंजाब की राजनीति से जुड़ी जो एक एक खबर और पल पल की अपडेट के लिए। इस वजह से दोस्तों हम आपसे गुजारिश भी कर रहे हैं कि वीडियो पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे इस वीडियो के ऊपर मोटिवेशन भी मिलता है कि हम आपके लिए नए नए लेकर ओपिनियन पोल लेकर आते रहे। क्योंकि 5 जो बड़ी न्यूज एजेंसियां हैं भारत की, जी न्यूज़, आज तक, ABP news, times now और सी वोटर का सर्वे जानने के लिए आपकी भी आंखें तरसती रहती है। आप जुड़े रहेंगे हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों धन्यवाद, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।